अब सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन देखते हैं कि कव एक्ट के अंदर यह आता है उसको रिकमेंड किस ने किया तो फिर एक्ट आने के बाद यह फाइनली एक्ट के अंदर आता है कब 12 जुलाई 1982 और इसका रिकमेंडेशन किया था क्रैपी कार्ड कमेटी ने ओके जो की होती है जिसके फुल फॉर्म होती है कमीटी टू रिव्यू दा अरेंजमेंट फोर इंस्टिटूशनल क्राड़िट फोर अग्रिकल्चर एंड रूरल डैप्लमेंट और यह कब एस्टे प्लियमेंट में लौ पास होता है उसके बाद थी कोई बॉड़ी बनती है एक्ट का पास होने के बाद तो फिर यह किस टेचरी बॉड़ी है जो कि नावबादक्ट 1981 के अंदा आती है और यह क्रैपी कार्ड कमीटी थी उसके हैड ते सिवारमन कौन थे सिवारमन और सिवार का चाहरमन कमीशन, और इसके हैड कोटर का परे, मुंबई में इस एड कोटर मुंबई में यह बहुत इंपॉर्टन कुईशन और यह बहुत ज्यादा बैंकिंगेंग्जा मैं पूछ लिया गया है इसलिए आपको याद रखना है कि नावट का हैड का है एड काटर ये हम हमने डिस्कस करें लिया है कि इनावार एक श्टेचरी बाडी है क्योंकि एक एक एक्ट के अंदर आती है इसको बनने से पहले एक एक पास हुआ था इसलिए हए एक श्टेचरी बाड़ी है और ये एक اपेक्स वैंकिंग इंस्टिशौन होता है किसका जो कि फाइनेंस करता है अग्री कल चाहिए रूरल डेपलमेंट में और बैसे पूरी ओवराल बैंकिंग सिस्टम का जो एपेक्स वैंक होता है वो कॉन होता है यह हम डिसक्स कर चुके head of crappy card committee सिबारमन इसलिए ये सिबारमन crappy card committee के head थे इसलिए हम इस committee को सिबारमन committee या सिबारमन commission भी बोलते हैं अब क्या हुआ था कि जब नाबाड established हुआ था उससे पहले तीन RBI की agency थी जो कि नाबाड का function परफॉर्म करती थी है that is rural area में finance को provide करने का credit facility provide करने का rural areas को develop करने का और बो कौन-कौन सी committee थी पहली थी ACD that is agriculture credit department second थी rural planning and credit cell और तीसी थी agriculture refinance and deployment corporation so ये बाली ये committee थी जो कि 1982 से पहले work करती थी RBI की committee थी फिर बात में इन तीनों को merge करके इन तीनों को इन तीनों का function फंसन एक ही agency में merge कर दिया बहुत ही नावाड और इन सब को खतम कर दिया यानि कि इन सब को खतम हों के नावाड आई okay और इन सब का function जो भी फंसन ये तीन एजनसी परफॉर्म करती थी फिर वो नावाड परफॉर्म करने लगा और ये एजनसी थी agriculture credit department रूरल प्लानिंग और क्रेड़ेट से अग्रिकल्चर री फाइनस अडपलमेंट कॉर्पोरेशन ओके ये most important question है okay ये पूछ भी चुके हैं बहुत साही नावाड के अग्जाम में इसलिए आपको ये ये रिवेंबर करना है रिकॉल करके रखना है कि कौन कौन सी होती है राग्रिकल्चर क्रेड़ेट डपार्टमेंट रूरल प्लानिंग और क्रेड़ेट से और तीसरी होती है अग्रिकल्चर री फाइनस अडपलमेंट कॉर्पोरेशन क्यूंकि आपको ये बाला क्वेशन मोच्ट इनपरटन बन जाता है क्योंकि हाली में जो नाबाइड एक्ट था नाबाइड विल उसमेंडमेंगमेंड हुआ है और वह अमेंडमेंड किया था ही 2017 में हुआ था और ये अमेंडमेंड पास हुआ 2018 में इसमें क्या किया जो government to increase the authorized capital of NAVAD from Rs. 5,000 crore to Rs. 30,000 crore अब हम डिस्कस करते है कि NAVAD के associate क्या होती है और subsidiaries क्या होती है तो सबसे पहले जो NAVAD होता है यह एक refinancing agency है, refinancing agency कैसे कि यह अपना जो function परफॉर्म करती है with the help of RRBs and other cooperative bank यह क्या करती है कि यह finance provide करती है RRB को फिर RRB finance प्रवाइड करता है फार्मर को इसलिए इससे अपन बोलते है refinancing agency ओके अब हम देखते हैं जो यह associate होते हैं NAVAD के associate मतलब कि जो NAVAD का function perform करते हैं जैसे कि मुझे कुछ काम है तो मैंने आप से बोला कि आप मेरा यह काम करो तो पर आप मेरे क्या हुए associate हुए इस तरह से तो NAVAD का के बल एक ही associate है और वो है WORD की फुल पॉर्म होती है Bankers Institute of Rural Deployment okay okay so word है वो किस act के अंदर आता है यह आता है अंडर society act 1860 के अंदर आता है ठीक है और यह इसका headquarter का located है बो located है लखनाओ के अंदर अब यह established हुआ था 1983 में बाई नाबाड नहीं इसको बनाया था 1983 में नाबाड के बनने के बाद वर्ड वना जो कि नाबाड के फंसन को परफॉर्म करता है और इसके headquarter है लखनाओ में ओके और यह society act 1860 में आता है अब इस लिए कौन-कौन से फंसन परफॉर्म करता है तो फिर यह training provide करता है research and consultancy services provide करता है in the field of agriculture and rural development अब हम यह जानते कि नाबाड के लिए अपना function perform करता है तो obvious है कि रूरल agriculture and rural development के लिए ही work करेगा इसलिए यह क्या करता है training और research and consultancy services provide करता है अब हम discuss करते हैं subsidiary subsidiary मतलब होता हाथ पर है इतने ही आपको याद रखना है subsidiary नाबाड के subsidiaries हैं जो कि अलग लग function को perform करती है तो फिर सबसे पहले जो पहली subsidiary आती है वो होती है NKFL यानि कि नव किसान finance limited NKFL की full form क्या है नव किसान finance limited ओके अब इसको हम पहले किस नाम से जानते थे इसको हम जानते थे Agri Deployment Finance Limited ओके सो फॉर्मली पहले हम इसको जानते थे Agri Deployment Finance Limited जो कि तमिलनाडू में इस ते ते इसका headquarter अब यह जो नव किसान limited है finance limited यह incorporated किया किस में Company Act 1956 में इसको incorporate किया तक अब 14 February 1997 में okay incorporated under the Company Act 1956 on 14 February 1997 में अब इसके main objective क्या होते है यह credit facility provide करता है कि इसको promote करने के लिए expand करने के लो commercialization of enterprises जो कि agriculture and rural development activity में engaged रहती है यानि कि agriculture allied activities में engaged रहती है allied activity कैसे जैसे कि farming हो गया poultry हो गया daring बगेरा इन सम में जो भी activity जो भी enterprises engaged है उनको यह credit provide करता ताकि उनका promotion हो उनका expansion हो और उनका commercialization हो यह function होता है नावड की पहली subsidiary का okay जो कि नव किसान finance limited अब second आती है नव सम्रुद्धी finance limited okay नव सम्रुद्धी finance limited इसको हम पहले बोलते थे AVFL और AVFL की जो full form है वो होती है Agri business finance limited और यह केस company act के अंदर आती है 1956 के अंदर आती है और यह कब आने लगी थी 1956 के अंदर यह बाली company act के अंदर 17 फरवरी 1997 से ओके और वो इससे पहले वाली नव किसान finance limited वो आती थी 14 फरवरी 1997 से इसके अंदर company act के अंदर और यह रेजिस्टर होती है जह NBFC NBFC होता है non banking finance corporation with RBI ठीक है यह NBFC के रूप में RBI के अंदर रेजिस्टर है नव सम्रुद्धी finance limited अब इसके objectives क्या क्या होते है तो यह क्या करता है कि finance प्रवाइड करता है यह facility प्रवाइड करता है किसके लिए किसके लिए credit facility प्रवाइड करता है यह तो कोई अकेल अब्यक्ति हो जो कि लोन लेना चाहता हो यह पर पूरी की पूरी एक entity हो जैसे कि NBFC हो गए यह MBI Trust NGO corporate producer organization self help group इन सब को यह credit facility प्रवाइड करता है और help करता है किसी भी प्रमोशन के लिए expansion और commercialization के के लिए किसी भी enterprise के लिए यह पर किसी individual ने कोई enterprise को लिए किसी village के अंदर तो उसके लिए भी finance प्रवाइड करता है सो हब हम इसके detail में बढ़ते हैं इसके functions को यह provide करता है credit facilities to individual and other legal entities such as NBFCs, MBIs, Trust, NGOs, Corporate, Producers, Organization, Self-Help Group as well as individual for promotion, expansion, commercialization, modernization of enterprises and for activities in agriculture and farm sector including microfinance MSME यानि कि micro, small and medium enterprises के लिए भी finance प्रवाइड करता है और यह microfinance प्रवाइड करता है housing education and transport के लिए भी credit facility प्रवाइड करता है तो यह function था 9 समृद्धी योजना का sorry 9 समृद्धी finance limited का अब अगली subsidiary आती है 9 FINS जिसकी full form होती है नावर्ड financial services limited okay अब यह भी किस company act के अंडर रेजिस्टर हुगा या incorporate हुआ 1956 यानि कि अभी तक हमने जितने भी subsidiary पढ़ी है यह company act 1956 के अंडर incorporate हो गई ठीक है और जो 9 FINS होता है यह RBI के NBFC MFI के अंडर registered है यह NBFC के होती है non banking financial corporation और यह एक तार से NBFC का type है MFI जब हम NBFC को discuss करेंगे उसमें आप समझ जाओगे कि MFI क्या होते है अब इसके headquarter का है इसके headquarter है Bengaluru में और अब इसका क्या objective होते है यह भी financial services provide करता है किसको by providing micro finance and other facilities to need and disadvantage in a section of the society for securing their prosperity in both rural and urban areas यह क्या करते है यह rural और urban areas के ऐसे section को financial facility provide करते हैं जिससे कि वो self-sufficient हो जाए और अपनी prosperity कर सके हैं तो वो ऐसे कौन से होते है small sector जैसे की बीकर section of the society हो गया यह पर ऐसे लोग जिनको पैसो की जहुएत है ऐसे लोगों को यह finance provide करते हैं अब आता है Navard foundation यह fourth subsidiary है तो फिर यह बाली जो Navard foundation यह not for profit company है यह section 8 में आती है और यह पूरी की पूरी Navard ने own कर रखी है यह पूरी की पूरी Navard के अंदर आती है और यह not for profit work करती है not for profit यानि कि यह profit के लिए work नहीं करती है यह ऐसी company है यह social welfare के लिए work करती है अभी इस्टेवलेस का हुईती recently ही इस्टेवलेस हुईती अगस्त 2019 इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह नहीं नहीं subsidiary है अब नफ फाउंडेशन के objectives क्या क्या होते है तो यह compliment करती है the effort of Navard effort को यह क्या करती है compliment कर देती है यानिकि Navard की help करती है अपने काम को perform करने में और यह क्या काम करती है नफ फाउंडेशन को जैसे कोई company है उसको अपने जतनी भी earning हुई है उसका 2% हिस्सा अपनी total earning का 2% हिस्सा निकालके रखना परता है उसे नफ फाउंडेशन में submit करवाना परता है और ताकि जो नफ फाउंडेशन है उस पार्ट का उस रुप्यों का पैसा agriculture welfare में कर सके डूरल development में कर सके तो फिर वो हिस्सा होता है जो कि हर एक company हर एक private organization private company निकालके रखती है उसको हम बोलते है CSR यानिकि corporate social responsibility यह इनके responsibility होती है कि वो अपनी earning का total area हिस्सा होता है उनमें से कुछ हिस्सा निकालके रखें और उसको नफ फाउंडेशन में submit करवादें जिससे कि नफ फाउंडेशन उन पैसों का agriculture deployment में यूज कर सके तो यह function होता है नफ फाउंडेशन का अब अगली subsidiary आती है NAVCONS ओके अब नफ कॉंस के full form होती है NAVARD Consultancy Services जैसा कि इसका नाम बताते है Consultancy Services प्रवाइड करती है यह भी NAVARD की fully owned subsidiary है और यह Under Company Act 1956 के अंदर incorporate हो थी और यह established हो थी 9 December 2002 को 9 December 2002 और इसका जैसे कि मैंने बता ही था इसका नाम सी दिखता है कि Consultancy Services प्रवाइड करती है So provide consultancy in all spheres of agriculture, rural development and allied areas So यह हो गए हमारी 5th subsidiary अब लास्ट आती है यानि कि जो NAVARD की 6 subsidiary है यह आपको याद रखना है Final subsidiary आती है NAV Venture Limited नाम से इंडिकेट होता है कि यह एक ऐसी subsidiary है जो कि finance facility provide करते हैं For venture development में Okay किसमें? Ventures के deployment में It is wholly owned subsidiary of NAVARD NAV Venture is the investment manager of NAV Ventures fund अब यह एक fund है यह NAV Venture का fund है उसको manage करने का काम करती है इसका क्या काम है NAV Venture का यह manage करने का काम करती है किसका manager है किसकी NAV Venture fund की Okay और इसका target कितना है मतलब इसमें कितना submit हुआ है पैसा वह 500 करोड है यानि कि जो government है उसने इसके अंदर 500 करोड रुपए सम्मिट करके जमा करके उसको manage करना कि किसकी काम में लगाना है इन सब की जिम्मेदार होती है NAV Venture की अब इसका function क्या होता है तो इसका function यह होता है कि यह fund के credit facility प्रवाइड करती है यह पर investment करती है किसमें invest करती है ऐसी start-up में जो कि agriculture related activities में engaged है जो कि rural business का काम करती है पर allied sector का deployment का काम करती है उनको यह finance provide करता है fund provide करता है investment करता है और जो कि अभी ऐसी start-up जो कि अभी mid stage में है early to mid stage में है यदि वो पूरीता से grown हो चुकी है self-sustaining unit बन चुकी है तो उसमें investment करने की कोई नीड ही नहीं है क्योंकि वो तो पहले सी अपना profit कमा रही है लेकिन ऐसे entrepreneur ऐसे enterprises जो कि अभी बनी है जो कि अपनी early stages में है या पर mid stage में जिनका बंद होनी का खत्रा बन सकता है तो उनको यह finance provide करती है जो function है अच्छे से perform कर सके the fund focus on investment in early to mid stage start-ups in agriculture, agri-tech agri-biotech, agri-rural fintech and rural businesses तो यह हमारी chapter था नावड का और यह most important chapter for banking exam के लिए and of course आपके third semester के लिए भी तो आपको यह अच्छे से पढ़ना है और मैंने आपको बताया था कि यह refinancing agency है तो refinancing का मतलब होता है कि एक ऐसी agency जैसे की नावड है जो कि अपना pension perform करती है by providing finance to RRB यानि कि regional rural bank अभी regional rural bank है यह finance provide करते है कि इसको farmer को इसको हम बोलते है क्या refinancing agency so नावड एक agency है जो कि curtain के पीछे से काम करती है इसमें कैसे officers होते है जो कि policies बनाते हैं जिससे कि हमारी rural areas का development हो agriculture का development हो इसलिए नावड behind the curtain काम करती है और समय समय पर government को यह suggestion देती है आपको ऐसा करना चीज़ उससे की रूरल या agriculture का development हो तो फिर यह एक बहुत अच्छा काम है एक बहुत अच्छा economics होते है officers होते है जो कि यह सब suggestion दे पाते हैं तो यह था हमारा chapter नावड़्ट next lecture में हम discuss करेंगे international organization like IMF International Monetary Fund World Bank अब हम इनको discuss करेंगे